हलो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे RCC टंकी का सरिया कैसे बांदा जाता है सही तरीके से और कितने M.M. का सरिया लगाना चाहिए कितनी दूरी पर सरिया बांदा चीए परफेक्ट तरीके से तो यहाँ पर राजा भाई से टंकी के सरिया की डिटेल समझते है कितने भई कितने की टंकी है और कितना पानी आएगा इस टंकी के अंदर और सरिया की दूरी क्या रखी है और कितने M.M. का सरिया बांदे है और कितना सरिया लगा है इतनी बड़ी टंकी में तो चलिये राजय भाई से इसकी डिटेल समझते हैं कितने वह कितने ही टंकी है यह साथ फिर लंबाई में पाच पुर चोड़ाई में इसके गेहराई कितनी है साथ फिट गेराई है इसकी, इसमें कितना पानी आ जाएगा ? एक टेंकर एक टेंकर के लगबlish पानी आ जाएगा, एक टेंकर जो छोटा आता है, इसमें शर्या कौन से FM का लगाए है ? जी दस FM का शर्या लगाए, छे इन्ची सेंटर के रप से दस एम्म का शरिया चेंची की दूरी पर और आट एम्म का शरिया लगा है आट इंची की दूरी पर और जो पाच पीटे इसमें आधी दूरी पर जाइंड करें और साथ फिट के दाव में भी चार फिट पर जाइंड करें बीस इंटर में जाइंड करें यह जो शरिया इसमें कितना लग गया है एक भारी दस एम्म का और एक भारी आट एम्म का शरिया लगा है गर के शरिये बांधने से रिलेटेट कुछ सवाल हो तो कमेंड बाक्स में कमेंड करें और आप चेनल पर नए हो तो चेनल को सब्क्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाएं एसी ही लेटेस वीडियो देखने के लिए ठेंक्यू फोर वाचिंग